हेलो स्टूडेंट्स, इस प्रोग्राम में हम सीखने वाले हैं Electricity Bill. तो क्वेश्चन ये है कि आपको इनपुट करने हैं यूनिट्स कंज्यूम्ड, है ना। तो write a program to input units consumed and calculate bill amount. और जो उसका रेट लगेगा, पर यूनिट का जो रेट लगेगा, उसके लिए कुछ कंडीशंस हैं। उसके लिए कंडीशंस क्या हैं, देखिए पहली कंडीशन क्या है, फर्स्ट फिफ्टी यूनिट तक हमारा बिल क्या है, जीरो आने वाला है, है ना, फ्री होगा। तो नेक्स्ट हंड्रेड, नेक्स्ट हंड्रेड का मतलब फिफ्टी से आगे के नेक्स्ट हंड्रेड यानी वन फिफ्टी तक के जो यूनिट होंगे उसमें हमारा चार रुपये पर यूनिट के हिसाब से रेट लगेगा। नेक्स्ट हंड्रेड है ना, वन फिफ्टी से आगे नेक्स्ट हंड्रेड का मतलब हो गया टू फिफ्टी, तो टू फिफ्टी तक के जो यूनिट होंगे वो पाँच रुपये के हिसाब से, और टू फिफ्टी से ऊपर जो यूनिट रहेंगे वो हमारे पाँच रुपये पचास पैसे के हिसाब से रहेगा, है ना, फाइव रुपीज़ फिफ्टी पैसा पर यूनिट के हिसाब से बिल होने वाला है। और साथ ही साथ क्या होगा कि ट्वेंटी परसेंट का एक एडिशनल सरचार्ज भी बिल में जुड़ेगा। आइए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करना है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं hash include S T D I O dot H. ये पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट इसका मतलब होता है, यानी प्रिंट एफ और स्कैन एफ जो दोनों फंक्शन हैं वो एस टी डी I O के अंदर आपको मिलेंगे, ठीक है। फिर है कोनियो डॉट एच का मतलब होता है console input output. Console input output का मीन्स क्या होता है, C L R, S C R और क्या है गेट सी एस, ये दोनों फंक्शन आपको इसके अंदर मिलेंगे। क्योंकि ये दोनों फंक्शन हम ये चारों फंक्शन इसमें लगा रहे हैं तो इसलिए दोनों हेडर फाइल्स का यहाँ पर यूज होगा। वॉइड मेन आपको पता ही है, एक डिफॉल्ट फंक्शन होता है जो every C, C plus plus के प्रोग्राम में यूज होता है। C L R S C R मैंने यहाँ पर यूज़ करा है। सी एल आर एस सी आर क्या करेगा, आपके स्क्रीन को क्लियर कर देगा अगर आपके आउटपुट स्क्रीन में पहले से ही कुछ है तो। तो आप अब यहाँ पर आते हैं, देखिए सबसे पहले एक वेरिएबल डिफाइन किया है इंटीजर टाइप यूनिट। ये क्या करेगा आपका इंटीजर में एक वैल्यू स्टोर करेगा यूनिट्स, यानी जो यूनिट्स कंज्यूम करी हैं वो हम इनमें इनपुट करेंगे। फ्लोट में कुछ वेरिएबल लिए हैं जैसे रेट है ना, रेट आपका जैसे आपने देखा होगा कि चार रुपये, पाँच रुपये और पाँच रुपये पचास में से भी है, इसीलिए रेट को फ्लोट में लिया है, इंटीजर में नहीं है क्योंकि फ्लोट फ्रैक्शनल पार्ट आ रहा है। अमाउंट, क्योंकि रेट अगर आपका देखिए पॉइंट में आ रहा है तो अमाउंट भी पॉइंट में ही आएगा। और सरचार्ज हमारे जो अभी कैलकुलेट होने वाला है ट्वेंटी परसेंट, ये भी यहाँ पर ये देखिए, तो ये भी हमारा क्या हो जाएगा पॉइंट में ही आएगा, इसलिए इसको भी जो है सरचार्ज भी लिया है। और नेट पे अब आप समझ सकते हो नेट पे क्या होने वाला है, क्योंकि अमाउंट में ही सरचार्ज जुड़ के आएगा तो अमाउंट फ्लोट है तो नेट पे भी फ्लोट ही होगा। अच्छा आगे बढ़ते हैं। फिर आया देखिए प्रिंट एफ। प्रिंट एफ का यूज क्या है आपको पता ही है, कोई भी स्क्रीन में डिस्प्ले करने के लिए। तो हमने एक मैसेज डिस्प्ले करा है एंटर यूनिट्स, एंटर यूनिट्स यानी जो कंज्यूम करी है, और स्कैन हमने कर लिया है उसको, है ना। परसेंट डी का मतलब होता है इंटीजर का फॉर्मेट स्ट्रिंग, और उसको एड्रेस ऑफ यूनिट में हमने स्टोर कर लिया है।
अब देखते हैं कि कितने यूनिट है उस हिसाब से ही, क्योंकि आपका अमाउंट डिसाइड होने वाला है रेट के हिसाब से। सबसे पहली कंडीशन हमारी क्या है यहाँ पर, हमने सबसे पहले देखा कि यूनिट 50 या 50 से कम तो नहीं है। अगर 50 या 50 से कम है तो यहाँ पर हमने क्या किया, हमने लगाया ओपनिंग ब्रेस, और ओपनिंग ब्रेस के बाद हमने अमाउंट को कैलकुलेट कर दिया और अमाउंट हो जाएगा जीरो। एल्स का मतलब होता है कि अगर ये वाली पहली वाली कंडीशन फेल हो जाती है, पहली कंडीशन फेल का मतलब ये होता है यूनिट अगर 50 या 50 से कम नहीं है तो सिंपल सी बात है 50 से ऊपर ही होंगे, है ना, इक्यावन या इक्यावन से भी ऊपर है। तो हमने यहाँ पर चेक किया है इक्यावन से ऊपर तो हैं, तो क्या लेस देन 150 हैं, क्योंकि 50 तक है और नेक्स्ट 100 में आपको पता ही था, अभी पहली कंडीशन यही थी कि नेक्स्ट 100 में चार परसेंट के, चार रुपये यूनिट के हिसाब से कैलकुलेट करना है। तो हमने यहाँ पर वही कर दिया कि अगर हाँ डेढ़ सौ से कम है, पचास से ज़्यादा तो है ही, क्योंकि नहीं तो अगर पचास से कम होता तो पहली वाली कंडीशन ही ट्रू हो जाती और अमाउंट जीरो हो जाता। तो यहाँ पर हमने क्या कर दिया, जो भी यूनिट्स उसने इनपुट करी है उसमें से पचास कम कर दिया, क्योंकि पहले पचास जो है फ्री है। तो अब जो यूनिट बचेंगी, है ना, जो यूनिट बचेंगी, मान लेते हैं पिछहत्तर यूनिट आया उसका, ऐसा समझ लीजिए पिछहत्तर में से पचास का तो जीरो हो गया, पिछहत्तर में से पचास माइनस करके बचा जो पच्चीस यूनिट, पच्चीस यूनिट को हमने चार के हिसाब से कैलकुलेट करेंगे तो उस हिसाब से हमारा अमाउंट आ जाएगा। अब यहाँ पर एक फिर से आ जाता है, इस इफ़ का भी एक एल्स आता है। मीन्स ये हो गया कि अगर अमाउंट डेढ़ सौ से भी, यानी सॉरी यूनिट डेढ़ सौ से भी ज़्यादा हुई है ना, तो यहाँ पर हमने क्या कर दिया, यानी ये कंडीशन फेल हो जाती है। तो हम क्या करेंगे, क्या यूनिट ढाई सौ से कम है, अगर ऐसा है, है ना, तो फर्स्ट ये वहाँ यहाँ पर देख लीजिएगा, फर्स्ट जो फिफ्टी यूनिट है हमारे वो तो फ्री हैं, लेकिन आपके यहाँ पर देखिएगा तो हमने क्या कर दिया, अमाउंट में से यहाँ पर डेढ़ सौ रुपये और कम, डेढ़ सौ यूनिट यहाँ पर कम, डेढ़ सौ यूनिट पर हमने चार रुपये के हिसाब से कैलकुलेट कर दिया। अब आप इसको समझ लीजिएगा कि क्या है कि पहले पचास, अब आप समझ लीजिए जैसे मान लेते हैं ढाई सौ यूनिट ही है, ढाई सौ यूनिट में क्या है, पचास यूनिट में तो कोई बिजली का बिल आने वाला है नहीं, है ना, पचास पर आएगा नहीं, तो अगले सौ पर यहाँ पर, यानी सौ पर का मतलब हम समझ लीजिए कि अगले सौ पर आएगा, हाँ ये डेढ़ सौ नहीं होगा, इसको भी हम सौ कर देते हैं। अगले सौ पर यानी क्या हो जाएगा, डेढ़ सौ तक, डेढ़ सौ तक में क्या हो जाएगा, चार रुपये यूनिट के हिसाब से आ जाएगा, है ना। तो डेढ़ सौ तक का यूनिट में क्या हो जाएगा, ये समझ लीजिए कि सौ यूनिट का चार रुपये के हिसाब से, और अब जो यूनिट बचेंगी तो यहाँ पर हमने इसको भी क्या करना है, सौ यूनिट ये हो जाए होंगे और पचास फ्री वाले हो गए, यानी डेढ़ सौ में डेढ़ सौ कम कर दिया। तो अब जो जितने बचे भी यूनिट होंगे उसको हम क्या करेंगे, पाँच रुपये से के हिसाब से कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। इसको एक बार ज़रूर करके देख लीजिएगा, ये कैलकुलेट हो गया। अगर हाँ मान लेते हैं ये कंडीशन भी फेल हो जाती है, यूनिट अगर ढाई सौ से कम या ढाई सौ या ढाई सौ से कम नहीं है तो क्या जाएगा, अब ये फाइनली, वैसे तो इफ़ लगाने की भी ज़रूरत है नहीं, तो नहीं तो यही होगा, फिर भी आपने इसको समझने के लिए इफ़ लगा दिया। हमने कहा कि अगर ढाई सौ से कम नहीं है और ढाई सौ से ज़्यादा है तो हमने क्या कर दिया, देखिए तो यहाँ पर हमने भी क्या कर दिया, सबसे पहले वही, तो हम क्या करेंगे, कैलकुलेट करेंगे जो हमारे क्या थे, फर्स्ट जो यूनिट होने वाले थे, यानी फर्स्ट सौ यूनिट चार रुपये के हिसाब से, अगले जो सौ यूनिट है पाँच रुपये के हिसाब से, और जो बचे है ना, तो ये ढाई सौ यूनिट यहाँ पर कैलकुलेट हो गया। देखिए पचास फ्री वाले यहाँ पर जुड़े नहीं हैं, और अगले सौ यूनिट हमारे क्या हैं चार रुपये के हिसाब से, अगले सौ यूनिट पाँच रुपये के हिसाब से। तो अब आप देख सकते हो पाँच रुपये के हिसाब से यहाँ पर कैलकुलेट हो रहा है, तो बंद कर देते हैं। और यहाँ पर क्या हो जाएगा, इस हिसाब से ही अब आप देख लो कि अब जो बचे यूनिट हैं, है ना, ढाई सौ से ऊपर जो भी यूनिट बचेंगे तो वो कहाँ जाएगा, उसको हम इसको कैलकुलेट कर देंगे हम 5.5 के हिसाब से, 5.5 के हिसाब से हमने इसको कैलकुलेट कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पर मीन्स कुल मिला के हमने क्या कर लिया, आपका अमाउंट कैलकुलेट हो गया होगा। अब कैलकुलेट कर लेते हैं सरचार्ज। सरचार्ज कितना था, अमाउंट का, अमाउंट का कितना था, अमाउंट का था ट्वेंटी परसेंट। तो यहाँ पर हमने क्या किया, सरचार्ज इक्वल्स टू अमाउंट का ट्वेंटी परसेंट, परसेंट का साइन यहाँ लगता नहीं है, आपको पता ही है, क्योंकि परसेंट का साइन यहाँ मॉड्यूलस बन जाता है। तो इसलिए या तो इसको आप कर सकते थे कि twenty upon hundred, twenty upon hundred कर सकते थे, लेकिन ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड अगर करेंगे तो ये वैल्यू जीरो हो जाएगी, क्योंकि आपको रूल याद होगा कि इंटीजर डिवाइड बाय इंटीजर है ना, गिव्स इंटीजर, तो ट्वेंटी बाई हंड्रेड तो जीरो ही देगा क्योंकि जीरो पॉइंट टू होता है, तो हमने इसको डायरेक्ट फ्लोट में ही लिख दिया पॉइंट टू जीरो, ठीक है। अब नेट पे क्या है, नेट पे का मतलब है जो उसको पे करना है, तो हमारा जो अमाउंट है और प्लस हमने सरचार्ज उसमें ऐड कर दिया, इस हिसाब से हमने नेट पे कैलकुलेट कर दिया। अब हमने यहाँ पर स्क्रीन को, स्क्रीन में आउटपुट दिखाने के लिए क्या करा है, प्रिंट एफ लगाया है। प्रिंट एफ बैकस्लैश एन का मतलब आपको पता ही है, नई लाइन में कर्सर को सेंड कर देता है। यूनिट कंज्यूम्ड, अब जो जितने भी यूनिट्स हम कंज्यूम करी होंगी वो जो हमने अभी इनपुट करे थे वो यूनिट में उसको ये दिखा देगा, और यहाँ पर अमाउंट कैलकुलेट कर देगा कंडीशन के अकॉर्डिंग, है ना, और यहाँ फ्लोट में डिस्प्ले करेगा। तो एक चीज़ और हमने करा है, percent point two F, percent point two F का मतलब यहाँ पर इसको बिल्कुल समझ लीजिएगा, यानी पॉइंट के बाद टू डिजिट ही दिखाएगा फ्लोट की, नहीं तो ये क्या करता है बाय डिफ़ॉल्ट सिक्स डिजिट तक आपको दिखाता है। तो पॉइंट टू एफ कर देगा, अमाउंट दिखा देगा। नेक्स्ट लाइन फिर से देखते हैं, सरचार्ज, है ना, ये सरचार्ज क्या करेगा, सरचार्ज भी सेम वही सरचार्ज हमने पहले से कैलकुलेट करके रखा हुआ है, तो ये भी पॉइंट के बाद टू डिजिट तक ही फ्लोट में सरचार्ज दिखा देगा। और नेट पे क्या करेगा, नेट पे अभी हमने ऊपर यहाँ पर कैलकुलेट कर रखा है, नेट पे है अमाउंट में हमने सरचार्ज ऐड कर रखा है, तो ये नेट पे हमारा फिर से फ्लोट में इसको कर देगा। गेट सी एस क्या करता है आपको पता ही है, लास्ट में हम प्रोग्राम का एंड में इसलिए लगाते हैं क्योंकि यहाँ पर ये गेट सी एस जनरली वैसे तो गेट एक करेक्टर होता है, है ना, चाहे कोई भी की प्रेस करेंगे तो आगे बढ़ जाएगा, जब तक की प्रेस नहीं करेंगे तब तक ये क्या करेगा, आउटपुट स्क्रीन को रोके रखेगा। तो इस तरीके से हमने ये समझ लीजिए थोड़ी देर के लिए आउटपुट स्क्रीन को होल्ड करने के लिए यहाँ पर लगाया है। और एंटर करने के बाद क्या हो जाएगा, प्रोग्राम।
ख़त्म हो जाता है। तो इस तरीके से ये प्रोग्राम, इसको आप कंपाइल करके देख लीजिएगा एक बार, है ना, ये एरर फ्री है। अब आप इसको रन करके देख लीजिएगा। अब हम इसमें चेक कर लेते हैं एक बार, यूनिट हम सपोज 50 यूनिट तक फ्री था तो 50 ही दे देता हूँ, जीरो देना चाहिए, हाँ ठीक है। यूनिट कंज्यूम्ड 50 हो गया, अमाउंट जीरो, सरचार्ज जीरो, सब कुछ जीरो। तो एक काम और कर लेते हैं, अ, फिर से रन कर लेते हैं और 100 यूनिट तक ले लेते हैं, ठीक, 100 यूनिट तक, क्योंकि 50 फ्री है और 50 में ही आप 4 रुपये के हिसाब से कैलकुलेट करना चाहिए। तो देख लेते हैं, तो 50 कम हो गए और अमाउंट कितना आया, 4 रुपये के हिसाब से अगले 50 का आया होगा, है ना। तो 50 इंटू फोर जो हो जाएगा, ये समझ लीजिए 400, और सरचार्ज आपका 20% आ गया, और इस तरीके से ये कैलकुलेट कर दिया। तो और इसको अलग-अलग आप एंटर करके ज़रूर देख लेना। दो सौ, दो सौ, अब ये कैलकुलेशन एकदम से यहाँ पर समझ में आएगी नहीं, क्योंकि इसके अंदर अलग-अलग स्लॉट में कैलकुलेट करके अमाउंट आया होगा। तो इस तरीके से हम इसको देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, तो स्टूडेंट्स, आपने ये देख लिया है कि प्रोग्राम कैसे हम लोगों ने डिज़ाइन करा है। इस तरीके से और भी प्रोग्राम बन सकते हैं, तो वन बाय वन हम लोग यहाँ पर प्रोग्राम को डिस्कस करेंगे। हाँ, अगर आपको फिर भी कोई कन्फ्यूजन अगर इसमें लगता है, आपको लगता है कि हाँ इसमें आपको इसको दोबारा समझने की ज़रूरत है, तो इसको मैं दूसरे तरीके से ये प्रोग्राम आपके लिए डिज़ाइन कर सकता हूँ, तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करिए। इस तरीके की वीडियोस आपके पास पहुँचते रहें, इसलिए हमारे चैनल को ज़रूर आप सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको लगता है कि आपके फ्रेंड्स को भी इस तरीके के प्रोग्राम्स की ज़रूरत है, तो आप चैनल को शेयर कर सकते हैं या इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। Thank you.